मध्य पर्देश के मनावर के कोट रोड पर मध्य रात्री में 14 घंटे का नवजात शिशु मिला जिसकी सूचना पर डाइल सो वह 108 मोके पर पहुँच गई नवजात को मनावर के शासके बाद स्वस्थ है अच्छी देख़रें के लिए जीला अस्पताल रेफर किया गया है आपको बता दे कि मनावर कोट रोड शासकी डॉक्टरों के कुवार्टर के पास विती मधिरातरी को निर्दई मा अपनी 14 घंटे के नवजास शिशु को छोड़ कर चली गई कुछ समय के बाद वहां मरीज डॉक्टर देसाई के पास इलाज कराने पहुँचे तो पास में नवजात के रोने की आवास सुनाई दी जिनकी सूचना पुलिस को दी गई सुचना मिलते ही डायल हंडर्ड पुलिस वा 108 एंबुलेंस मोके पर पहुँची नवजात को मनावर के शास के स्वताल ले जाया गया जहां नवजात का इलाज किया गया जिसके बाद से नवजात अभी स्वस्थ है नवजात के अच्छे इलाज के लिए जिल अस्पताल भे अजिए बेरात को लगभग देड़ बजे की घटना थी रात को देड़ बजे जुलवाने के एक मरीच को लेके आ रहा था मेरे मित्र लोग जय इसके साथ ही उन्होंने मेरो को फोन करा कि भीया यार मरीच को ड़क्ट ड़क्षाई को दिखाना है देशाई ड़क्षाई में देखा है कि वहीं पर कोर्ट रोड पर एक दुकान के सामने ड़क्टर देशाई जो सरकारी क्वाटर है डॉक्टर के उसके जस्ट पास में बच्चा रो रहा था हमने देखा बच्चा रो रहा है दूफरे लोग घबरा गए फिर हमने क्या गाड़ी में से कपड़ा नि सुना लेकिन इत्तपाक फे क्या उसी टाइम हम लोग आ गए और उसका इलाज करवाया है डॉक्टर जी एस चोहन सी बीमों के प्रपदस्त है रात्री लगभग डेड़ बजे के जैस प्रवारी लाल सिंग जी बर्मन द्वारा एक नवजाद सिसू को हास्पिटल में भरती करवाये गया है उनके द्वारा बताया गया कि डेड़ बजे के लगभग रात्री में जब वो कोट रोट से निकल रहे थे तो उन्हों पर एक नवजाद बच्चे की रोने की आवाज आई तो उन्होंने देखा कि कोई दुकान के नीचे मिट्टी में एक नवजाद सिसू रोता हुआ मिला जिनको उनके द्वारा हास्पिटल लाया गया और बच्चे को यहाँ पर डुटी डाक्टर किरती बोरासी द्वारा चेक अप किया गया बच्चा लगभग एक किलो छेसो ग्राम का है और सोस्त है बच्चा जिसको यहाँ पर उपचार दिया गया और टिका करन किया गया है इसके बाद आगे की कारिवाई के लिए बच्चे को जिला स्थाल बेजा जा रहा है इसा कुछ लग नहीं रहा है डिलेवरी तो नार्मली हुई होगी लेकिन कह नहीं सकते कि यह हस्पिटल में डिलेवरी हुई या घर पे डिलेवरी ऐसे ही लेटेश को बरेपाने के लिए बेल इकन को फ्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवारी अजल ति मनेग के लाइबTalk वुह झाल झाल